हेलो प्रेंट्स, योगी फूर रेसीपी में आप सभी का स्वाधत है आज मैं आपके सत्सियर करने वाली हूँ एक ऐसी सब्जी जिसे हम ब्रेकफार्श, लांच, डिनर कभी भी बना सकते हैं ये सब्जी बहुती स्वाधिश्ट होती है और साथ में अगर हमें छोटे लाल अलू मिल जाए तो क्या कहने चोटे आलू मटर और सोयाब इनकी सब्जी बहुती टेस्टी होती है और इसे छोटे सिले के बड़े तक सभी बहुत ही पसंद करते हैं हम इसे रोटी चापाती चावल किसी के भी साथ खा सकते हैं तो आए बनाना शुरू करते हैं इसके लिए मैंने यहाप लिया है छोटी लालालू और कुछ बीन्स और गाजर ग्रेवी के लिया है टमाटर प्याज कुछ हरी मिर्च गोल मिर्च लसन और अद्रग हमें इनका पे पानी को निचोर के निकाल लिया है तब हम इसे फ्राइ कर लेते हैं इसे हमें हलका ब्राउन होने तब फ्राइब कर लेना है मैं इसमें कुछ नमक डाल देती हूं और इसे हमें फिर से चला लेना है सोया बीन फ्राइब निकाल लेते हैं सोया बीन हमें हपते में कम से कुछ दो बर खाना चाहिए यह हमारे सहत के लिए बहुत ही अच्छी होती है अग्रेवी के लिए मैंने यहां पे टेल डाल दिया है और अब मैं इसमें डाल देती हूं प्याज और चला लेती हूं और जाल देती हूं दो तेज पत्ता और सुभी में हमें इसे हल्के बराण होने तक प्राइब कर लेना है प्याज प्राइब हो चुकी है तब मैं इसमें डाल देती हूं कटी हूए टामाटर और हमें इसे चला लेना है तामाटर जल्दी के खेगा इसके लिए हमें इसमें डाल देना है नमस जल्दी जल जाएं मैं इसमें डाल देती हूं दो चमज नमस आप अपनी पेस्ट के अनुसार कंगया जादा कर सकते हैं हमें इसे चला लेना है और हम देती हूं मसालों को जिसे मेंने पेस्ट कर लिया है जल्दी पाउडर जीरा पाउडर अधर्म पाउडर हमें इसे भी मिक्स कर लेना है हमें अच्छी तरह से त्ताई गो जाए तो यहीं मिक्से जार में झाल में ठोड़ा और हमें इसे चला लेना है तब तक पकाना है तब तक कच्छा फिलिवर दाना चाहे अब मैं इसे में डाल देती हूं करस्ट इच पावडर यह पूरा स्वाफनल है इसे डालने से कलर बहुत अच्छा आता है आप चाहे तो डाले या ना डाले हमें इसे भी मिक्स कर लेना है मसाले देखिए फ्राई हो चुकी है इसमें ओइल ऊपर से नजर आ रही है तो मैं इसमें डाल देती हूं बीन से प्लाजर इसे में पहले ही बॉल कर लिया है और आप हमें इसे मिला लेना है मेस मेंा और दे देती हूं सोया बीन को किसे में फ्राई कर लिया था इसे भी मिला लेना है मसालो के तो और डाल दे देदी की जिन आलू आलू की यह लाल आलो है यह खाने दिस भी स्वादिष्ट होती है मिला लेना है इसे हमें दो मिनित तक भूल लेना है हमने दो मिनित तक घुन लिया है तो में इस में डाल देती हूं हरी मतर को इसे में लाश्ट में डाल रही हूं जुआ हारी मतर को 5 उने तक भूल लेना है यह दिखने महीं देखिए कितेमे अच्छी हो जैसे इसे हमने भूल देआ हैं ग्रेवी के लिए पानी मैं इसमें डाल गहीं हूं गरम पानी आप ग्रेवी के लिए जब भी डाले तो गरम पानी यह डाले इससे सब्जी जल्दी पख जाती है और हमें इसे चला लेना है और अब हम इसे ढग दिते हैं और ढग के 10 किनेटी से हम और पकाएंगे जिसे की हरी मतर पक जाए सब्जी बनके तयार है देखिए यह कितने गाड़ी हो गई है तरह में इसी तरह से गाड़ा ही रखना है ज्यादा पतला नहीं करना है यह इसे ही अच्छी लगती खाने में और अब मैं इसमें डाल देती हूं कस्तूरी मेथी आप कस्तूरी मेथी लाश्ट में जरूर डाले इससे सबजी बहुत ही स्वाधिश्च होती है इसे इसकी पना करें इससे इसका टेश दुगना हो जाता है और सबजी से बहुत अच्छी खुस्बू भी निकलती है अब मैं इसमें डाल देती हूं गरम मसाला आधा चम मच केतना और डाल देती हूं हराधनिया अब इस सर्दियों कमो समय तो हमें बहुत ही आसानी से हराधनिया मार्केट में मिल जाती है तो हराधनिया तो डालना बनता है इसे डाल के अच्छी तरह से मिला ले और हमारी स्वया बिन आलू मतर की सबची तैयार है आप इसे चपापी चावल किसी के भी साथ खाएं जो बह अगर आपको मेरी आज की रेसीपी पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक कमेंट सेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें तो मिलती हूं मैं अपने नेक्स रेसीपी के साथ अब तक के लिए बाई एंड टेक्च चेर